गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बीए पार्ट फर्स्ट के प्रथम प्रश्न पत्र राजनीति विज्ञान के मूल आधार में औचित्यपूर्णता या वैधता की अवधारणा का अध्ययन करेंगे। औचित्यपूर्णता या वैधता एक प्राचीन अवधारणा है। यह प्राचीन काल में भी स्वीकार की जाती थी और आज भी इसे स्वीकार किया जाता है। आज शक्ति का अदमनात्मक रूप राजनीति में अधिक मान्य होने लगा है, जैसे प्रभाव, सत्ता और नेतृत्व। शक्ति जब वैध हो जाती है या उसे औचित्यपूर्ण माना जाता है तो उसका प्रभाव बढ़ जाता है। जैसे कि रॉबर्ट डहल कहते हैं, राजनेता अपने कार्यों को औचित्यपूर्णता के वस्त्र पहनाते हैं और ऐसा हो जाने पर ही उन्हें सत्ता की स्थिति प्राप्त होती है, यानी वे शक्ति संपन्न बन जाते हैं। शासक और शासित के बीच अच्छे संबंध हों, इसके लिए सत्ता का औचित्यपूर्ण होना ज़रूरी है। यानी कि शासक और सत्ता के बीच अगर अच्छे संबंध तभी रह पाते हैं जबकि औचित्यपूर्णता सत्ता को मिलती है। प्लेटो ने न्याय के माध्यम से औचित्यपूर्णता की बात की, अरस्तु ने कानून के शासन के माध्यम से औचित्यपूर्णता की बात की, मैकियावेली ने शक्ति के माध्यम से औचित्यपूर्णता को स्वीकार किया। पहले हम देखेंगे हम औचित्यपूर्णता या वैधता कहते किसे हैं। औचित्यपूर्णता एक ऐसी स्थिति का नाम है जिसके अंतर्गत एक राजनीतिक व्यवस्था के सामान्य जन को यह विश्वास होता है कि सत्ताधारक की सत्ता और उसका प्रयोग सामान्य स्वीकृति नियमों और क्रियाविधियों पर आधारित है। यानी सत्ता के द्वारा जो कार्य किया जा रहा है, सामान्य लोगों को अगर यह लगता है कि वो कार्य वे नियमों के हिसाब से कर रहे हैं तो उसे हम औचित्यपूर्णता कहते हैं। जैसे कि लिपसेट कहते हैं, औचित्यपूर्णता का अभिप्राय व्यवस्था की उस योग्यता और क्षमता से है जिसके द्वारा यह विश्वास उत्पन्न किया और स्थिर रखा जाता है कि वर्तमान राजनीतिक संस्थाएँ समाज हेतु सर्वाधिक उचित हैं। यानी औचित्यपूर्णता वह है जिसके माध्यम से इस बात को स्थिर रखा जाता है कि जो राजनीतिक संस्थाएँ हैं वे सही हैं। औचित्यपूर्णता का अर्थ उस सहमति या स्वीकृति से है जो लोगों द्वारा राजनीतिक व्यवस्था के संदर्भ में दी जाती है। यानी औचित्यपूर्णता भय या प्रलोभन के आधार पर प्राप्त की गई स्वीकृति नहीं है, बल्कि यह एक ऐसी स्वीकृति है जिसे धमकी से नहीं, जिसे राजनीतिक व्यवस्था की सही स्थिति के अनुसार जनता के द्वारा स्वीकार किया जाता है। वैधता क्या है, इस संबंध में हम कह सकते हैं कि यह शासक और शासितों के बीच एक समझौता है, यह सहमति या स्वीकृति है, यह योग्यता एवं क्षमता है। वह योग्यता व क्षमता है जिसके माध्यम से जो सत्ताधारी हैं उन्हें सही माना जाता है। शक्ति को सत्ता में परिवर्तित करने का गुण है, यानी शक्ति जब औचित्यपूर्ण बन जाती है तो वह सत्ता बन जाती है। जन स्वीकृति का साधन है, यानी जनता की स्वीकृति औचित्यपूर्णता को प्रमुख रूप से स्वीकार करती है। यानी यदि कोई राजनीतिक व्यवस्था लोगों की स्वीकृति प्राप्त नहीं कर पाती है तो व्यवस्था की वैधता नहीं हो सकती है। राजनीतिक व्यवस्था की स्वीकृति इस आधार पर प्राप्त होनी चाहिए कि राजनीतिक व्यवस्था उचित है और वह जन कल्याण पर आधारित है। अगर राजनीतिक व्यवस्था बल, दमन, हिंसा, भय या शक्ति के आधार पर जन स्वीकृति प्राप्त करती है तो हम उसे वैधता नहीं मानते हैं। औचित्यपूर्णता की विशेषताएं। औचित्यपूर्णता कोई भौतिक वस्तु नहीं है जिसका कोई निश्चित निर्धारक या निर्माणकारी तत्व बताया जा सके। यह एक धारणा या एक राजनीतिक स्थिति है और देश के लोगों के मानसिक स्तर या राजनीतिक मूल्य, विश्वास, उनकी आदतें और राजनीतिक चेतना पर निर्भर करती है। औचित्यपूर्णता की कुछ विशेषताएं हैं जो कि इस प्रकार हैं। पहला है वैधता जन समुदाय की स्वीकृति पर आधारित है। वैधता विशेष वर्ग के व्यक्तियों की सहमति पर आधारित न होकर जन समुदाय की विशालता, जन समुदाय की स्वीकृति पर आधारित है। अगर जन समुदाय स्वीकृत कर दे तो वैधता है। दूसरा है औचित्यपूर्णता की धारणा में एक विशेष विश्वास विकसित करने की व्यवस्था की योग्यता शामिल है। किसी भी राजनीतिक व्यवस्था का औचित्य इस बात पर निर्भर करता है कि वहाँ के लोग अपने विश्वास के आधार पर किस सीमा तक उसे औचित्यता देते हैं, किस सीमा तक उसे उचित या सही मानते हैं। और अगर उसे सही नहीं माना जाता तो हम उसे औचित्यपूर्ण नहीं मान सकते। औचित्य की धारणा के साथ प्रभाव की धारणा संबंधित है, यानी राजनीतिक व्यवस्था की निरंतरता और उसकी वैधता या औचित्यपूर्णता उसके प्रभाव पर निर्भर करती है। किसी भी व्यवस्था को वैधता तभी मिलती है जब उसका प्रभाव अधिक होता है। अगर उसका प्रभाव नहीं है तो हम उसे औचित्यपूर्ण नहीं मान सकते। किसी व्यवस्था का औचित्य प्रमुख रूप से संबंधित लोगों के मूल्यों पर निर्भर करता है। संबंधित लोगों के मूल्यों का मतलब है कि देश की जब सर्वमान्य जनता विश्वास करती है, देश की सर्वमान्य जनता उसे सही मानती है, तो वह औचित्यपूर्ण माना जाता है। वैधता शक्ति को सत्ता में परिवर्तित करने का गुण है। शक्ति को सत्ता की स्थिति तभी प्राप्त होती है जब जन सामान्य की दृष्टि में वो वैध हो। अगर वो सही है तो प्रमुख रूप से जो वैधता है वो सत्ता में बदल जाती है। यानी किसी भी शक्ति को अगर वैध माना जाने लगता है तो वह शक्ति संपन्न हो जाता है। तो यानी वैधता मिलने से कोई भी जो शक्ति है वह सत्ता में परिवर्तित हो सकती है। नेक्स्ट है औचित्यपूर्णता के प्रकार। औचित्यपूर्णता के संबंध में यह कहा जा सकता है कि इसके अलग-अलग प्रकार प्रमुख रूप से बताए गए हैं, जैसे कि मैक्स वेब स्टर सॉरी स्टर्नबर्जर के द्वारा दो प्रकार की औचित्यपूर्णता बताई गई है, दैवीय औचित्यपूर्णता और नागरिक औचित्यपूर्णता। यानी जब किसी भी सत्ता को इसलिए स्वीकार किया जाता है या इसीलिए सही माना जाता है कि वह ईश्वर का प्रतिनिधि है तो वह दैवीय औचित्यपूर्णता कहलाती है। और अगर जब सामान्य हित के लिए यह माना जाता है कि सामान्य हित करने वाली सत्ता है तो फिर वह नागरिक दृष्टिकोण से औचित्यपूर्ण होती है। मैक्स वेबर ने इसके तीन प्रकार बताए हैं, परंपरागत, बौद्धिक और करिश्मावादी। यानी जब सत्ता, जब औचित्यपूर्णता परंपरा के आधार पर मिलती है तो परंपरागत, जब कानून के आधार पर मिलती है तो बौद्धिक, और जब किसी करिश्मे के आधार पर मिलती है तो वह करिश्मावादी सत्ता कहलाती है। डहल के अनुसार दो प्रकार की वैधता है, उच्च स्तरीय वैधता और निम्न स्तरीय वैधता। लोकतंत्र में उच्च स्तरीय वैधता पाई जाती है और जो दबाव से प्राप्त की जाती है, जो कि ज़्यादातर अधिनायकवाद में होती है, वह निम्न स्तरीय वैधता है। डेविड ईस्टन ने इसे तीन भागों में बांटा है। वैचारिक वैधता, विचारों की दृष्टि से जब जनता यह स्वीकार करे कि शासन सत्ता का प्रयोग उनकी भलाई और हितों के लिए करता है तो वह वैचारिक वैधता है। दूसरा है संरचनात्मक वैधता, संरचना और उसके आदर्शों की वैधता में जब विश्वास रखा जाता है, जब यह विश्वास रखा जाता है कि जो भी संस्थाएँ हैं जैसे कार्यपालिका है, व्यवस्थापिका है, न्यायपालिका है, वो सही रूप में कार्य कर रही है तो वह संरचनात्मक वैधता है। तीसरी है व्यक्तिक वैधता, पदों को धारण करने वालों की जब वैधता में विश्वास हो जाता है, जब ये माना जाता है कि पदों को जो धारण कर रहे हैं, जो पदों पर बैठे हैं, वो सही रूप में कार्य कर रहे हैं, तो वह वैधता प्रमुख रूप से एक ऐसी वैधता के रूप में देखी जाती है जिसे हम कह सकते हैं कि वह व्यक्तिक वैधता है, यानी व्यवस्थापिका में जो सदस्य हैं या कार्यपालिका के रूप में जो सदस्य हैं वो सही रूप में कार्य कर रहे हैं। नेक्स्ट है औचित्यपूर्णता का संकट। व्यवहार में बहुत बार औचित्यपूर्णता पर प्रश्न चिन्ह लग जाता है। सत्ता की परिस्थितियाँ बदलती रहती हैं, राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन आता है। राजनीतिक व्यवस्था अगर परिवर्तन के अनुसार अपने आप को ढाल लेती है तो उसकी वैधता बनी रहती है और अगर नहीं ढाल पाती तो उसकी वैधता खत्म हो जाती है। इस प्रकार सत्ता धारकों के उद्देश्य बदलते रहते हैं, उनके जनता का जो सोच है वो बदलता रहता है और जो राजनीतिक व्यवस्था समय के अनुसार अपने आप को परिवर्तित कर लेती है, समय के अनुसार ढल जाती है, तो वह वैधता बनी रहती है और अगर नहीं ढल पाती तो वह खत्म हो जाती है। औचित्यपूर्णता के सामने जो संकट है वो इस प्रकार है। पहला है नवीन अवस्थाएँ। समय की गति के साथ साथ नवीन अवस्थाएँ जन्म लेती हैं। जो राजनीतिक व्यवस्था परिवर्तन को स्वीकार कर लेती है वो स्थायी बन जाती है और जो नहीं कर पाती वो खत्म हो जाती है। जैसे ब्रिटेन में परिवर्तन को स्वीकार कर लिया गया और राजतंत्र के साथ साथ लोकतंत्र को भी मान्यता मिली। जो नहीं कर पाते, जैसे रूस में नहीं कर पाए तो रूस का विघटन हो गया। नेक्स्ट है प्रमुख परंपरागत संस्थाओं या समूह के लिए अस्तित्व का संकट। जब नवीन अवस्था का परंपरा से संघर्ष होता है और यदि परंपरागत तत्व शक्तिशाली होता है तो राजनीतिक व्यवस्था के सामने संकट हो जाता है और जो नवीन व्यवस्था है वो खत्म हो जाती है। नेक्स्ट है नवीन समूहों के राजनीति में प्रवेश से उत्पन्न समस्या। समय की गति के साथ साथ नवीन प्रकार के समूह अस्तित्व में आते हैं। इन समूह की इच्छा और आकांक्षा देश की राजनीतिक व्यवस्था में प्रभावशाली रूप में दिखाई देती है और नवीन समूह समूह जब राजनीति में प्रवेश करते हैं और वह एक तरह से संकट में घिर जाती है। नेक्स्ट है वैधता प्राप्त करने के स्रोत या इसे कैसे स्थिर रखा जाता है। पहला है नवीन परिस्थितियों के अनुसार राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन। किसी भी राजनीतिक व्यवस्था के लिए वैधता तभी बनी रहती है जब वह नवीन व्यवस्था के अनुसार अपने आप को ढाल ले। दूसरा है परंपराओं की रक्षा। हर देश की कुछ ऐसी परंपराएँ होती हैं जो उस देश के जनमानस में अंदर तक होती हैं या उस देश के जनजीवन का अनिवार्य अंग होती हैं और इसीलिए उन परंपराओं की रक्षा करके भी जो व्यवस्था है वह व्यवस्था अपने आप को बनाए रख सकती है। नेक्स्ट है वैधानिक व्यवस्था की रक्षा। जिस विधान के आधार पर किसी व्यक्ति या व्यक्ति समूह ने राजनीतिक शक्ति ग्रहण की हो और उस विधान की वैधता को बनाए रखने के लिए मतलब और साथ ही यह माना जाता है कि जो जनता है वह उस विधान के प्रति अपनी आस्था और विश्वास रखे। अगर उस विधान के प्रति जनता का विश्वास खत्म हो जाता है तो वैधता संकट में पड़ जाती है। तो आवश्यक है उसे वैधता को बनाए रखने के लिए कि जो व्यवस्था है वह व्यवस्था विधान के प्रति जनता की आस्था को बनाए रखे। नेक्स्ट है, व्यक्तिगत चमत्कारिक गुणों द्वारा व्यवस्था की वैधता में नेता का योगदान होता है। सामान्य जन नेतृत्व व्यवस्था के प्रति सम्मोहन का अनुभव करते हैं और व्यवस्था के प्रत्येक आदेश का पालन करना अपना धर्म समझते हैं। अगर अपने गुणों के माध्यम से जनता में विश्वास भरने में कोई भी नेता सफल साबित होता है तो उसकी वैधता बनी रहती है। लोकतांत्रिक ढांचे में राजनीतिक संस्थाओं को सशस्त्र सेनाओं से पृथक रखना, यानी जो सेना है उनको अगर राजनीतिक में भाग लेने का मौका मिल जाता है या राजनीतिक संस्थाओं को वे प्रभावित करने लगते हैं तो भी वैधता के सामने प्रश्न चिन्ह लग जाता है। तो ऐसी स्थिति में आवश्यक है कि जो सेना है उसका हस्तक्षेप कम से कम होना चाहिए। जैसे हम पाकिस्तान में देखते हैं कि सेना का हस्तक्षेप बहुत अधिक है और जब जब सेना का हस्तक्षेप वहाँ बढ़ा है, वैधता के सामने प्रश्न चिन्ह लगा है। नेक्स्ट है प्रभाव द्वारा। यदि व्यवस्था प्रभावी होती है तो इसकी वैधता बनी रहती है। व्यवस्था द्वारा नागरिकों के जीवन व संपत्ति की रक्षा में वृद्धि की जानी चाहिए और ऐसा करने से वैधता लंबे समय चल पाती है। तो इस तरह से राजनीतिक व्यवस्था में औचित्यपूर्णता को बहुत अधिक महत्व दिया जाता है और यह औचित्यपूर्णता राजनीतिक व्यवस्था में जब तक बनी रहती है, राजनीतिक व्यवस्था भी एक अच्छे ढंग से शासन करने में समर्थ होती है। धन्यवाद।